हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम लेकर आए हैं गुड्स ट्रेन मैनेजर का जो हाल ही में परीक्षा हुआ है तेईस नौ दो हज़ार तेईस का, रायपुर डिवीजन का है, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का है। टोटल 110 क्वेश्चन है। आज हम पार्ट वन और पार्ट टू दो रूप में लेकर आएंगे। आज हम 50 क्वेश्चन लेने वाले हैं, एक से 50 तक, और पार्ट टू में हम फिर इक्यावन से लेकर 110 तक लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कीजिए कि ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यह वीडियो पहुंच सके और उनको लाभ मिल सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पर लिखा हुआ है रायपुर डिवीजन का है, रायपुर मंडल यहाँ लिखा गया है। परिचालन विभाग में मालगाड़ी प्रबंधक के पद पर लिखित परीक्षा चयन परीक्षा चयन के लिए परीक्षा का प्रश्न पत्र है। तो यहाँ देखिए गुड्स ट्रेन मैनेजर रायपुर मंडल, Raipur division, operating department. Date of exam है twenty three nine twenty three, सौ क्वेश्चन का दो घंटे का समय दिया गया है। दोस्तों सभी जितने भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसको पढ़ना बहुत जरूरी है ताकि आप कहीं भी कुछ गलती ना कर सकें। आप अगर सही भी मार्क करके और आपका गलत हो जाए तो यह बहुत ही मुश्किल होगा। चलिए हम शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, रात के दौरान जब गेट सिग्नल ऑन पर होता है तो लोको पायलट डैश मिनट इंतजार करना है। लोको पायलट क्या करता है, जब गेट सिग्नल ऑन रहता है तो दिन में क्या करता है, दिन में एक मिनट और नाइट में दो मिनट। तो नाइट में दो मिनट, यहाँ आंसर ऑप्शन बी दो मिनट होगा। एक मिनट दिन में होगा, तीन मिनट का कहीं नहीं जिक्र है। पांच मिनट कहाँ रुकता है, पांच मिनट आईबीएस पर रुकता है। पांच मिनट आईबीएस पर रुक के और फिर वह बात करता है और फिर आगे जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। बीआरएम प्रकार की मशीन का उपयोग डैश है। बीआरएम, बीआरएम क्या करता है, बीआरएम जो है बैलास्ट को रेगुलेट करता है, बैलास्ट विनियम विनिमयन करता है, वह गिट्टी को छानता है। आंसर ऑप्शन सी, बीआरएम क्या करता है तो बैलास्ट रेगुलेटिंग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, रेलवे में हर साल कितने प्रकार के टाइम टेबल प्रकाशित होते हैं? तो रेलवे में हर साल चार टाइप के टाइम टेबल प्रकाशित होते हैं, फोर टाइप्स के टाइम टेबल प्रकाशित होते हैं। क्या कौन कौन होते हैं देखेंगे। पीटीटी होता है पब्लिक टाइम टेबल, दूसरा होता है वर्किंग टाइम टेबल, तीसरा होता है ट्रेन एट ए ग्लांस जो बाजार में मिलता है, ट्रेन रेलवे स्टेशन पर भी मिलता है एट ए ग्लांस, और चौथा होता है graphic time table, graphics time graphic time table GTT. तो इसको याद रखना है, चार टाइप का आंसर ऑप्शन सी है, फोर टाइप्स। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, दो छोटे एक लंबे सीटी, इंजन सीटी का संकेत क्या होता है? दो छोटा एक लंबा, यानी क्या है, एसीपी है। कु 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 पहले भी बहुत बार आया है, तो इसका आंसर ऑप्शन ए एसीपी होगा। फॉलोइंग मार्क क्लियर नहीं है तो क्या होता है, तीन लंबी सीटी बजाया जाता है। सुरक्षा की आवश्यकता है, प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन गार्ड को बोलता है जाके प्रोटेक्शन करो तो क्या होता है, चार छोटी सीटी बजाया जाता है। ट्रेन पार्टिंग का क्या होता है, लॉन्ग शॉर्ट लॉन्ग शॉर्ट, बड़ी छोटी बड़ी छोटी। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, टी बार पी टर्मिनेशन बोर्ड सतर्कता आदेश दूरी से डैश की दूरी पर लगाया जाता है। तो यह क्या होता है, इसके लिए जो सिस्टम है तो उस, उस सेक्शन में चलने वाली पैसेंजर ट्रेन के सबसे बड़ी पैसेंजर ट्रेन की लंबाई के बराबर होता है। यहाँ जो है यह रायपुर मंडल का है, इसका है आंसर रायपुर मंडल के लिए 550 मीटर। वहाँ स्पेशल कुछ इंस्ट्रक्शन होगा जिसमें आंसर ऑप्शन दिया गया है 550 मीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे क्वेश्चन नंबर 6। जब गेटमैन की ओर से कोई जवाब नहीं आता है तो एसएम तो स्टेशन मास्टर ट्रेन को रोककर देगा या जारी करेगा। क्या रोक कर देगा? तो कॉशन ऑर्डर देगा। Answer option A, caution order सतर्कता आदेश जारी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसमें ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन क्या है, टी थ्री नाइन थ्री भी दिया जाएगा। तो किस लिए दिया जाता है? वो सिग्नल को ऑन में पास करने के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पर सिग्नल को ऑन में पास करने की कोई ये नहीं है, गेटमैन की बात है तो सिग्नल ऑन पास करने के लिए दिया जाता है। ब्लॉक टिकट क्या होता है? ब्लॉक टिकट एसीएफ में सिंगल लाइन में रहता है, उसमें यूज होता है। और पीएलसीटी क्या है? जब ब्लॉक उपकरण ब्लॉक इंस्ट्रूमेंट फेल रहता है तो उस समय पर पीएलसीटी दिया जाता है। चारों ऑप्शन के बारे में हमने देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, दुर्घटना की सूचना देने के उद्देश्य से रेलवे संपत्ति के नुकसान की सीमा मूल्य डैश रुपए निर्धारित किया गया है। Threshold value of loss of railway property is fixed at rupees dash for the purpose of reporting accident. यानी रिपोर्टिंग एक्सीडेंट के लिए क्या होना चाहिए? कम से कम 1 लाख रुपए इसका नुकसान सीमा दिया गया है। आंसर ऑप्शन ए है 1 लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, व्यापक क्षेत्र परीक्षणों और सत्यापन के बाद आरएमएस और टीएमएस उप प्रणालियाँ डैश में पहले से उपयोग में है। देखिए जहाँ क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो इंग्लिश का क्वेश्चन को रेफर करना बहुत जरूरी है। इंग्लिश का क्वेश्चन ही अंतिम माना जाता है, इंग्लिश का क्वेश्चन ही सबसे सही माना जाता है, इसलिए इंग्लिश का क्वेश्चन जरूर रेफर करें। जहाँ पर आपको कुछ भी डाउट लग रहा है उसमें जरूर रेफर करें। RMS and TMS sub system of dash are already in use after extensive field trials and validation. तो क्या है, यह फाइस में होता है, फाइस में TMS and RMS terminal management system and rake management system का दिया गया है और उसके यह वाइस में काम करता है। यह वाइस में इसका आंसर ऑप्शन है ए वाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, बीवीजेडआई का पीओएच हर साल में, हर डैश साल में किया जाता है, कितने साल में किया जाएगा? 2 साल, 4 साल, 5 साल, 3 साल, कितने साल में किया जाएगा? तो आंसर इसका ऑप्शन डी है, हर 2 साल में। बीवीजेडआई क्या है? ब्रेकमैन है, 8 व्हीलर का ब्रेकमैन है, तो हर 2 साल में इसका पीओएच पीरियोडिकल ओवरहॉलिंग किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, क्वेश्चन नंबर 10, मालगाड़ी के लोकोमोटिव में फ्लैट टायर के डैश एमएम की अनुमति है। Dash MM of flat tyre is permitted in the locomotive of a goods train. तो लोकोमोटिव है तो किसमें आता है? कोचिंग में आता है। आंसर ऑप्शन डी 50 एमएम।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे इलेवन, रात के दौरान यदि ट्रेन फॉलिंग मार्क से स्पष्ट खड़ी है तो गार्ड ने एसएम को डैश प्रकाश दिखाएगा, मतलब guard shall show dash light by night to the SM if the train standing clear falling mark. Clear falling mark clear करके जब खड़ा है तो गार्ड क्या दिखाएगा, व्हाइट लाइट दिखाएगा, सफेद बत्ती दिखाएगा। Answer option A white light. Next, next लेंगे रेत कुंवर। रेत कुंवर कहा गया, सैंड हमको कहते हैं। रेत कुंवर में प्रवेश गाड़ी वाली ट्रेन दुर्घटना का डैश प्रकार है। Train entering into sand hump is dash type of accident. तो यह क्या है, एक इंडिकेटिव एक्सीडेंट है, संकेत दे रहा है, संकेतदायक एक्सीडेंट है। Answer option A indicative accident. Next question लेंगे, कर्व स्विच के साथ one in eight and half turnout में अधिकतम गति दस किलोमीटर होता है, तो यह कितना होता है, पंद्रह के एमपीएच होता है। इसका आंसर ऑप्शन बी फिफ्टीन के एमपीएच। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, मटेरियल ट्रेन से गिट्टी गिराते समय स्पीड डैश किलोमीटर होता है। मटेरियल ट्रेन से गिट्टी गिराते समय पहले स्पीड था सेंट्रल रेलवे के लिए आठ के एमपीएच, बाद में इसे टेन के एमपीएच किया गया है, लेकिन यह एसीसीआर का है, रायपुर मंडल का है। यहाँ जो स्पीड है फिफ्टीन के एमपीएच है। यहाँ का answer option A, option answer A fifteen के एमपीएच यहाँ पर होगा। जोन के हिसाब से यहाँ पर एसआर बना के दिया गया होगा, इसमें फिफ्टीन के एमपीएच दिया होगा। सेंट्रल रेलवे में यह दस के एमपीएच है, टेन के एमपीएच। यहाँ के लिए रायपुर मंडल के लिए यह फिफ्टीन के एमपीएच है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे फिफ्टीन, बॉक्स लोड को स्थिर करते समय डैश दोनों अंत में डैश वैगन संख्या का हैंड ब्रेक नीचे लगाना होगा, मतलब कितने कितने व्हीकल का हैंड ब्रेक बांधना होगा, कहने का अर्थ यहाँ यह पूछा जा रहा है। While stabling box load, hand brake of dash number of wagons at each end shall be pinned down. तो इसका आंसर ऑप्शन सी, छह वैगन दोनों तरफ से छह छह वैगन बांधा जाता है। सभी जानते हैं ये जो है स्टेबलिंग के नियम में ही है, छह छह दोनों तरफ से बांधा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतम डैश संख्या में विस्फोटक वैगन यात्री ट्रेन में जुड़े जा सकते हैं। तो यात्री ट्रेन में जो है एक्सप्लोसिव वैगन नहीं लगाया जाता है। यहाँ आंसर ऑप्शन डी जीरो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन, एक बाधित ब्लॉक अनुभाग में एक राहत इंजन प्रेषण करने के लिए निम्नलिखित प्राधिकार है। तो दोस्तों यहाँ पर भी हिंदी थोड़ा सा अलग लग रहा है, इसलिए क्वेश्चन जो है इंग्लिश का रेफर करना बहुत जरूरी है। Written authority to dispatch a relief engine into an obstructed block section E. तो क्या है, पहले भी हम लोग अथॉरिटी में पढ़े हैं, अथॉरिटी का वीडियो आपने नहीं देखा तो जाकर देखिए, वहां बहुत अच्छी तरह से हमने समझाया है। ए का अर्थ है असिस्टिंग, टी ए छह सौ दो, ए का अर्थ क्या है, असिस्टिंग, असिस्टिंग, असिस्टिंग इंजन जब भेजा जा रहा है तो टी ए छह सौ दो दिया जाएगा, इसको ध्यान रखना है। आंसर ऑप्शन ए है टी ए छह सौ दो। टी बी छह सौ दो किसमें दिया जाता है, एसीएफ सिंगल लाइन के लिए। टी सी छह सौ दो किसके लिए दिया जाता है, तो एसीएफ डबल लाइन के लिए दिया जाता है। यहाँ दिया गया टी डी नहीं, टी ओ दिया गया, टी ओ कोई अथॉरिटी नहीं है। अगर टी डी रहता था तो क्या होता था, टी डी छह सौ दो रहता था तो, तो यह टी एस एल के लिए यूज किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेंगे एटीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 18, विभाजित ट्रेन कार्य के दौरान पहले भाग को साफ करने के लिए लोको पायलट को ट्रेन के गार्ड द्वारा डैश लिखित प्राधिकार दिया जाता है। तो एक ही एक ऐसा, यही एक ऐसा अथॉरिटी है जो गार्ड के पास रहता है। इसका आंसर है ऑप्शन सी टी छह सौ नौ, T six zero nine. T A छह सौ दो क्या है? असिस्टिंग इंजन के लिए है। सतर्कता आदेश टी फोर जीरो नाइन उसके पास नहीं रहता है, लिखित मेमो नहीं देता है, बल्कि अथॉरिटी दिया जाता है वह है गार्ड के द्वारा, वह टी सिक्स जीरो नाइन दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, मानक प्रपत्र स्टैंडर्ड फॉर्म वन डैश से संबंधित है। Standard form one is pertains to dash, तो यह किससे होता है? स्टैंडर्ड वन सस्पेंशन से होता है, निलंबन से होता है। इसका आंसर ऑप्शन सी निलंबन। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, सी एस एल डैश के बीच की दूरी का संकेत है। सी एस एल क्या है? फॉलिंग मार्क से लेकर फॉलिंग मार्क, रियर में जो फॉलिंग मार्क आता है उससे लेकर फॉलिंग मार्क। यहाँ सी एस एल का अर्थ है falling mark to falling mark in rear, rear में फॉलिंग मार्क से फॉलिंग मार्क तक। Answer option A C S L. C S R भी होता है और सी एस एल, तो सी एस एल का मतलब रियर में फॉलिंग मार्क से लेकर फॉलिंग मार्क तक। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 21, रायपुर डिवीजन में कितने क्रू लॉबी हैं, गार्ड लॉबी हैं? तो कुल वहां पांच लॉबी हैं, आंसर ऑप्शन सी पांच। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, premium air brake rake box VCN में प्रारंभिक स्टेशन पर ब्रेक पावर न्यूनतम डैश परसेंट होना चाहिए। तो प्रीमियम रेक में क्या होता है? पंचानवे परसेंट होना चाहिए। प्रारंभिक स्टेशन के लिए पूछा है, ओरिजिनेटिंग स्टेशन के लिए पूछा है, तो ओरिजिनेटिंग स्टेशन तो वहां क्या होगा? 95 percent, answer option A. Next question लेंगे 23, जब लोको पायलट ऑन पोजीशन पर ऑटोमेटिक स्टॉप सिग्नल पास करता है और आगे का दृश्य स्पष्ट नहीं है, दृश्यता स्पष्ट नहीं है, तो वह डैश किलोमीटर प्रति घंटा की गति प्रतिबंध का पालन करेगा, तो वह 10 के एमपीएच से चलेगा। इसके पहले में भी हमने पढ़ा है 10 के एमपीएच से चलेगा, ऑन में पास करता है और रात का समय है तो वह 10 के एमपीएच से चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, दृश्यता स्पष्ट नहीं है का अर्थ है रात का समय समझने का है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 24, निम्नलिखित में से क्या एक अनुमत लोड सवारी गाड़ी में अधिक संलग्न किया जा सकता है? इंग्लिश का क्वेश्चन पढ़ेंगे, one of the following can be attached in excess of the permitted load on a passenger train. Passenger train में जितना लोड परमिट है उससे ज्यादा एक और, और क्या जोड़ा जा सकता है? तो सिर्फ और सिर्फ ऑफिसर का इंस्पेक्शन गाड़ी, इंस्पेक्शन कार जोड़ा जा सकता है। आंसर ऑप्शन सी, अधिकारी का इंस्पेक्शन कार जोड़ा जा सकता है। Answer option C. Next question लेंगे, टीवीयू का अर्थ पूर्ण रूप क्या है? टीवीयू का पूर्ण रूप क्या है? तो आंसर ऑप्शन सी है train vehicle unit, train vehicle unit, train वाहन यूनिट, ट्रेन व्हीकल यूनिट याद रखना है। तीनों को मिलता जुलता दिया गया है, चारों मिलता जुलता है, लेकिन हमको ध्यान रखना है। यहाँ देखिए क्या दिया है, train van unit, track vehicle unit, train vehicle unit, traffic vehicle unit. तो answer option train vehicle unit होता है, इसे याद रखिए। 25 का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 26, मानक फोर आर इंटरलॉकिंग स्टेशनों पर मेन लाइन फास्ट पर ट्रेन के लिए अधिकतम गति की अनुमति डैश है। तो स्टैंडर्ड फोर में कितना होता है? 160 होता है। स्टैंडर्ड वन में कितना होता है? स्टैंडर्ड वन में होता है स्टैंडर्ड वन आर जिसमें तो पचास के एमपीएच तक होता है। टू are में कितना होता है? एक सौ दस होता है। थ्री are में कितना होता है? तो एक सौ चालीस होता है। और फोर are का यहाँ पूछा गया है तो फोर are में कितना होता है? वन सिक्सटी होता है। इसे याद रखिए, याद रखेंगे तो हर चारों में से आप किसी किसी का भी पूछा है तो आप आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, साधारण ब्याज पर किस दर प्रतिशत पर पांच वर्षों में सात सौ पचास रुपए की राशि नौ सौ रुपये हो जाएगी? तो यहाँ रेट पूछा गया है, रेट इक्वल टू जानते हैं आई इंटू हंड्रेड और पी इंटू टी। तो आई यहाँ क्या है? डेढ़ सौ रुपये है, डेढ़ सौ गुना एक सौ अब बटा क्या हो जाएगा? पांच गुना सात सौ पचास, ये पांच से कट गया, ये पच्चीस गुना चार यानी चार परसेंट इसका आंसर होगा। आंसर ऑप्शन बी चार परसेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे ट्वेंटी एट, छत्तीस पुरुष अठारह दिनों में एक काम का एक टुकड़ा पूरा कर लेता है तो कितने दिनों में सत्ताईस पुरुष वही काम पूरा करेगा? तो यहाँ जो आंसर है क्या होगा? छत्तीस पुरुष अठारह दिनों में, छत्तीस पुरुष अठारह दिनों में, तो एक, एक पुरुष कितने दिनों में करेगा? छत्तीस गुना अठारह बटा सत्ताईस, दो तीन बारह चौबीस दिन, चौबीस दिन आंसर हो गया। आंसर ऑप्शन बी चौबीस दिन में करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, आयुक्त रेल संरक्षा, से रेल संरक्षा आयुक्त सीआरएस जो होते हैं संगठन डैश के मंत्रालय के तहत काम करते हैं। Commissioner of railway safety CRS organisation function under ministry of civil aviation के अंतर्गत वे काम करते हैं, सिविल एविएशन के अंतर्गत। ऑप्शन आंसर सी। इसका क्वेश्चन जरूर रेफर करें। When a colour light distance signal is combined with gate stop signal is displayed dash light at on. तो यहाँ बताया गया है कि गेट सिग्नल के साथ डिस्टेंस सिग्नल को अटैच कर दिया, तो गेट सिग्नल नॉर्मल में क्या रहता है? डेंजर रहता है। तो यहाँ पर यह रेड ही इसका आंसर होगा, आंसर ऑप्शन ए लाल रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे थर्टी वन, एलएचबी में कोचों में डैश प्रकार का कपलिंग प्रदान किया जाता है। In LHB coaches dash coupling is provided. तो एलएचबी कोच में क्या है? सीबीसी कपलिंग है, answer option A CBC. Next question लेंगे थर्टी टू, यहाँ मैथ से रिलेटेड क्वेश्चन है। Thirty four point thirty six minus forty five point six seven plus eighty six point forty five fifty six is equal to dash plus thirty seven point nine six. तो इसको निकालने के लिए क्या करना है दोस्तों, इसको यह जो है इस तरफ प्लस में चल जाएगा, ये माइनस में आ जाएगा। इसको बहुत ईजी है, करेंगे तो आपको आंसर निकल जाएगा thirty seven point two nine इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, स्टेशन अनुभाग डैश स्टेशन की कक्षा में पाया जाता है। Station section is found in dash class of station. तो यह सिर्फ और सिर्फ बी क्लास स्टेशन में पाया जाता है। A class station, D, C class station, special class, D यहाँ होगा नन ऑफ these. यह जो है स्टेशन सेक्शन कहाँ पाया जाता है? तो सिर्फ बी क्लास के स्टेशन में पाया जाता है, बी क्लास स्टेशन में पाया जाता है। आंसर ऑप्शन यहाँ डी है, नन ऑफ the is, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 34। शुरुआती स्टेशन पर पैसेंजर ट्रेन में इंजन में एफपी प्रेशर का डैश होना जरूरी है। एफपी प्रेशर कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर ऑप्शन डी 6 केजी होना जरूरी है। एफपी जो है 6 केजी, बीपी जो है 5 केजी होता है और एफपी 6 केजी होना जरूरी है। ओरिजिनेटिंग स्टेशन पर पूछ रहा है, स्टार्ट जहां हो रहा है वहां से। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 35। एक समय में अधिकतम डैश व्यक्तियों को मोटर ट्रॉली पर ले जा सकते हैं। Motor trolley at a maximum at a time maximum dash person can be carried on motor trolley. Motor trolley पर एक बार में अधिकतम 8 लोग परमिट रहते हैं, 8 लोग से ज्यादा परमिट नहीं होते हैं। आंसर ऑप्शन ए है 8, आंसर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 36। पहला चेतावनी बोर्ड ओएचई खंभे पर उस स्थान से डैश कम से कम डैश दूरी पर लगाया जाता है जहां से न्यूट्रल अनुभाग शुरू होता है। जो जहां न्यूट्रल सेक्शन है ओएचई एरिया में first warning board, warning board जो है कितने दूरी पर लगाया जाता है। First warning board is fixed on the OHE mast at a distance not less than dash metres from the place where neutral section commence. तो यह जो आंसर होता है ऑप्शन सी 500 मीटर, जहां से न्यूट्रल सेक्शन शुरू होता है ओएचई एरिया में, तो वहां से 500 मीटर पहले उसमें चेतावनी बोर्ड लगाया जाएगा, वार्निंग बोर्ड लगाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 37। यदि इलेक्ट्रिक लोको पायलट आपातकालीन सॉकेट के माध्यम से एससीआर ऑब्लिक टीपीसी के साथ संचार स्थापित करने में असमर्थ है तो वह दिन में डैश किलोमीटर प्रति घंटे की गति के साथ प्रतिबंधित गति के साथ ट्रेन को अगले स्टेशन पर लेकर जाएगा। In case of the electric loco pilot unable to establish communication with section controller और TPC traction power, traction power controller through emergency socket, he shall take the train to the next station with a speed restriction of dash kmph by day. दोस्तों इसके बारे में मुझे कंफर्म नहीं है, कृपया अगर किसी को मालूम है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। 37 का आंसर अगर आपको मालूम है तो जरूर से कमेंट बॉक्स में बताइए। मुझे एक दोस्त ने 35 के एमपीएच कहा था, लेकिन मैं इसमें कंफर्म नहीं हूँ। 35 किसी ने मुझे बताया था, लेकिन मैं इसके लिए कंफर्म नहीं हूँ। अगर आपको मालूम है तो जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर। Thank you. जब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 38। एस डब्ल्यू आर डी का पूर्ण रूप क्या है? S W R D, D से क्या होता है? डायग्राम, लास्ट में डायग्राम होगा। एस डब्ल्यू आर जानते हैं, station working rule. Answer option A इसका आंसर है ए, स्टेशन वर्किंग रूल, रूल आरेख, स्टेशन वर्किंग रूल डायग्राम। इससे मिलता जुलता सभी ऑप्शन दिया गया है, लेकिन ध्यान रखना है कि डी का अर्थ होता है डायग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 39।
निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का इंटरचेंज पॉइंट है? इंटरचेंज पॉइंट कौन सा है? वहाँ लाखोली जो है वह दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का Lakholi. Answer option D Lakholi interchange point है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे फोर्टी। यातायात संपार की आवधिक गणना प्रत्येक डैश वर्ष में एक बार की जाती है। Periodical census of traffic level crossing shall be taken once in every dash year. हर तीन साल में यह सेंसस किया जाता है। आंसर ऑप्शन ए है थ्री इयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, गेट योग्यता प्रमाण पत्र जो परिवहन निरीक्षक द्वारा जारी किया गया है डैश वर्षों की अवधि के लिए मान्य होगा। तो गेट वाले का जो प्रमाण पत्र रहता है वह तीन साल के लिए वैलिड रहता है। Answer option A three years. Next question लेंगे, महत्वपूर्ण संपार फाटक पर सड़क यातायात के लिए अनुचित देरी से बचने के लिए यह आमतौर पर एक खंड पर डैश मिनट से अधिक के लिए बंद नहीं किया जाएगा। To avoid undue detention to road traffic at important level crossing gate, it shall not normally be closed for more than dash minutes at a stretch. एक बार में जब बंद किया गया तो गेट जो है अधिकतम 10 मिनट से ज्यादा बंद नहीं किया जाना चाहिए। इसका आंसर ऑप्शन बी है 10 मिनट। जब गेट बंद किया गया तो गेटमैन के लिए निर्देश रहता है, जहां पर ज्यादा गाड़ियों का मूवमेंट होता है, रोड ट्रैफिक रहता है, तो 10 मिनट से ज्यादा बंद नहीं किया जाना चाहिए, ऐसा इंस्ट्रक्शन है। आंसर ऑप्शन बी होगा 10 मिनट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 43। जब मालगाड़ी के पीछे एक टावर वैगन जोड़ा जाता है तो ट्रेन की गति डैश किलोमीटर प्रति घंटा होता है। तो यहाँ जो है आंसर ऑप्शन सी 40 के एमपीएस। जब टावर वैगन जोड़ दिया गया मालगाड़ी में तो वह 40 के एमपीएस की स्पीड से चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, सॉलिड स्टेट इंटरलॉकिंग को डैश से भी जाना जाता है। Solid state interlocking is also known as dash. यह पैनल इंटरलॉकिंग में भी यह देखा गया है, लेकिन दोस्तों मैं इसमें कंफर्म नहीं हूँ। इसका आंसर किसी ने मुझे ई आई बताया, लेकिन ई आई इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग मुझे तो नहीं लगता है क्या होगा। अगर किन्हीं को मालूम है तो जरूर इसे आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। मैं इस क्वेश्चन को भी आप लोग के ऊपर छोड़ रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, अग्रिम स्टेशन से लाइन क्लियर लेना है डैश सिग्नल को ऑफ करने के लिए। तो यहाँ जो हिंदी का जो प्रश्न है वह समझ में पूरा नहीं आ रहा है, इसलिए इंग्लिश का क्वेश्चन जरूर रेफर कीजिए। Line clear from advance station required to lower dash signal. कौन सा सिग्नल को ऑफ करने के लिए लाइन क्लियर लेना आवश्यक है? तो इसमें क्या होता है, यहाँ कौन कौन सा दिया गया, स्टार्टर है, फर्स्ट स्टॉप है, होम सिग्नल है, आईबी सिग्नल है। आई यहाँ पर अगर एडवांस स्टार्टर रहता था तो एडवांस स्टार्टर भी आंसर होता था, एलएसएस रहता तो एलएसएस भी होता था, लेकिन यहाँ वो नहीं दिया गया है, यहाँ आईबी सिग्नल दिया गया है, यानी आईबी सिग्नल को ऑफ करने के लिए लाइन क्लियर लेना ब्लॉक उपकरण पर जरूरी है, तभी वह ऑफ होगा। Answer option D IB signal. Next question लेंगे, किसी भी कारण से ब्लॉक सेक्शन में ट्रेन को रुका है जो एक डैश ट्रेन कहलाता है। यहाँ भी जो है पूरी तरह से हिंदी का क्वेश्चन जो स्पष्ट रूप से समझ में नहीं आ रहा है। A train is stopped in the block section for any reason is called dash. कोई भी एक गाड़ी है जाके ब्लॉक सेक्शन में रुका हुआ है तो क्या कहलाएगा, वह क्या कहा जाएगा? Goods train, running train, non running train, coaching train. Running train कहलाएगा क्योंकि वह अभी अपनी यात्रा पूरी नहीं की है, इसलिए वह रनिंग ट्रेन है, ब्लॉक सेक्शन में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 47। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 47, डीजीएस प्रकार की मशीन का उपयोग, डीजीएस प्रकार का जो मशीन होता है वह किस लिए होता है? DGS type machine is used for, ये किस लिए कंसोलिडेशन किया जाता है? DGS consolidation of newly tamped track. यह डीजीएस और जो है टीटीएम के साथ में काम करता है। आगे आगे काम करने के बाद जब टीटीएम काम कर, टैम्पिंग मशीन काम कर लेता है तो डीजीएस प्लस ड्यूमेटिक एक साथ काम करता है। ड्यूमेटिक जो है काम कर लेता है और उसके बाद जो है डीजीएस जाकर वह कंसोलिडेशन करता है। यहाँ आंसर ऑप्शन डी है, consolidation of newly tamped track. Next question लेंगे 48, फॉलोइंग ट्रेन कार्य प्रणाली में अधिकतम डैश नंबर ट्रेन को दो ब्लॉक स्टेशनों के बीच चलाया जा सकता है। In the following train working system, जो वर्किंग सिस्टम है उसमें फॉलोइंग ट्रेन वर्किंग सिस्टम अगर जिस सेक्शन में चालू है तो वहां कितने गाड़ियों को एक साथ दो ब्लॉक सेक्शन में, दोनों ब्लॉक सेक्शन के बीच में भेजा जा सकता है, तो उसमें एक के पीछे एक जो है चार गाड़ियों को भेजा जा सकता है। Answer option C four numbers, answer option C four number, चार गाड़ियों को भेजा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 49, पेंट्री कार का परिवहन कोड क्या है? The transportation code of a pantry car is, तो ट्रांसपोर्टेशन कोड क्या होता है पेंट्री कार का? W G C B, W G C B, answer option C W G C B. Next question लेंगे, पॉइंट और क्रॉसिंग पर दौड़ते समय मोटर ट्रॉली की गति डैश प्रतिबंध, गति प्रतिबंध डैश होता है, तो the speed restriction of motor trolley while running over point and crossing, तो पॉइंट एंड क्रॉसिंग पर जब मोटर ट्रॉली जा रहा है तो स्पीड 15 के एम पी एच उसके लिए होता है। आंसर ऑप्शन डी है 15 के एम पी एच। तो आज हमने पार्ट वन में एक से लेकर 50 तक का सभी क्वेश्चन लिया है और जहां भी हमने दो क्वेश्चन का मैंने जवाब नहीं दिया, अगर किन्हीं को मालूम है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। और यह सारे प्रश्न आपके परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी होगा, आपके डिपार्टमेंटल एग्जाम के लिए आपको बहुत ही मदद करेगा। चलिए आपकी सफलता की कामना करते हुए हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।